तो देखो प्यारे बच्चों, इसमें हम Surface area of cone निकालते हैं, ठीक है ना। Surface area क्या होता है, देखो अगर तुम Surface area की बात करोगे यहाँ पे, तो Surface area का मतलब ये तो जो अपर वाला ये जो पार्ट है, ये जो एयर में है, समझ रहे हो प्यारे बच्चों, ये वाला पार्ट चाहिए यार। Surface area मतलब दिस पार्ट, ये जो ग्रीन है, हरियाली वाली जो रीजन है, जो हवा के कांटेक्ट में है, ऐसे कोन है, तो ये जो, ये जो इसको बोलते हैं जो कर्व वाला, इसको हम बोलते हैं slant, slant, lateral, lateral, lateral surface area, और जो नीचे वाला वो सर्कुलर है। तो जो टोटल Surface area हुआ, ये कर्व वाला पार्ट जो लेटरल है और प्लस जो सर्कल वाला पार्ट है, इन दोनों का सम होगा, ठीक है। तो ये जो लेटरल, इसको लेटरल Surface area बोलते हैं, इसको बोलते हैं लेटरल, लेटरल। ये जो कर्व ए वन है और जो नीचे वाला ये वाइट वाइट दिख रहा है वो अपना ए टू है। तो टोटल Surface area of cone जो हुआ वो लेटरल वाला प्लस सर्कुलर वाला को जोड़ दोगे तो अपना ये जो है अप्लीकेशन हो जाएगा। सर्कुलर वाला का मुझे पहले ही Surface area याद है, सर्कल का पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना। अगर ये रेडियस आर है, ठीक है, और ये लेंथ मैं कैपिटल एल आपको दे देता हूँ, इतना आपको दिया हुआ है, इसी के टर्म में आपको निकालना है। तो सबसे पहले लॉजिक सोचो, लॉजिक सोचोगे तो कैसे आ, किया जाए इस बेसिस पे अगर मैं डिस्कशन करूँ तो देखो सबसे पहले तुम देखोगे यहाँ पे कि यहाँ से तुम चाहे सॉलिड लो चाहे होलो लो, कोई मतलब नहीं, क्योंकि हम ये वाला जो Surface area बाहर वाला, अगर यहाँ से एक एलिमेंट कट करोगे, अगर ये Surface area निकाल लोगे तो अगर, तो इस Surface area को अगर जोड़ लोगे ऐसे यहाँ अंदर भी है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो अगर ये सॉलिड होगा तो सॉलिड लोगे तो ये जो है एलिमेंट्री, ये जो एलिमेंट, एलिमेंट है वो डिस्क होगा, और डिस्क होगा तो ये डिस्क कुछ ऐसे बनेगा, और इसका ये वाला जो शेडेड रीजन, ये जो मैं रीजन कलर कर रहा हूँ, ये, ये जो है ये Surface area, बात समझ में। अगर होलो लोगे तो ये जो है होलो लोगे तो रिंग निकलेगा और वो रिंग ऐसे निकलेगा और तुम्हें फिर अगेन ये Surface area तुम्हें निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं होलो ही ले लेता हूँ सिंप्लिसिटी के लिए। तो ये एलिमेंट्री रिंग, तो ऐसे एक रिंग, फिर रिंग ओवर रिंग, ठीक है, फिर रिंग ओवर रिंग, ऐसे अपना जोड़ देंगे तो पूरा Surface area इस कर्व वाले का आ जाएगा। बात आ गया समझ में। तो जैसे यहाँ पे दिखाया गया कि एक रिंग, आज एक रिंग काउंट करोगे तो इतना Surface area इधर आ जाएगा, और ये जो सामने वाला दिख रहा है ये Surface area काउंट हो गया। फिर ऐसे ये जो येलो कलर का Surface area ऐसे पूरा जोड़ दोगे तो ये पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। तो चलो एक रिंग का Surface area हम लोग निकालते हैं। तो ये ध्यान रखना है कि ये वाली जो है वो एल दिया था, एल और आर के टर्म में ही हमें कैलकुलेशन दिया करना है, और ये रेडियस जो है नीचे का वो और बेस का रेडियस जो है वो आर था। तो यहाँ से मैं एक एलिमेंट्री यहाँ से मैं एक डिस्टेंस वाई डिस्टेंस ऊपर चला जाता हूँ और ये जो है एक्चुअली क्या करते हैं, यहाँ से ऊपर से ट्रायंगल बनेगा तो ऊपर से लेते हैं। तो यहाँ से एक एक्स डिस्टेंस मैं ऐसे कर्व सरफेस पे इंक्लाइन पे ऐसे मैं एक्स डिस्टेंस नीचे आ गया और ये जो रिंग, जो एलिमेंट्री रिंग लिया हूँ, इसकी थिकनेस डी एक्स है, ठीक ना? ये मेरा एलिमेंट्री रिंग है और इसकी खुद की रेडियस स्मॉल आर है, ठीक ना? ये स्मॉल आर रेडियस और ये इसकी थिकनेस अपना डी एक्स तो इस रिंग को अगर इधर बाहर निकालोगे तो इस रिंग की रेडियस स्मॉल आर और इस रिंग की जो थिकनेस है this is the thickness that is d x ठीक है? अगर इसको यहाँ से कट कर दोगे, रिंग को काट दो तो रिंग को काट, कट करने के बाद जो है, ये length L is equal to two pi small r का यहाँ से ये आ जाएगा two pi small r and its thickness this thickness is d x ठीक ना? तो ये आ, ये मुझे पता चल गया। तो स्मॉल एरिया इसका आ जाएगा small area of this elementary rectangle तो small area d A is equal to two pi small r और ये मल्टीप्लाइड बाई डी एक्स तो इसमें प्रॉब्लम क्या है? R and x both variable ये जो है अपने पास दोनों वेरिएबल है, ठीक है? तो मैं आर को एक्स के टर्म में लिख दूँगा तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा बात में, क्योंकि जब मैं इसमें इंटीग्रेट करूँगा आगे तो दो दो वेरिएबल होंगे, ठीक है? तो मैं यहाँ इस ट्रायंगल में, यहाँ पर एक ट्रायंगल बना हुआ है, इसमें ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा देता हूँ सिमिलरिटी का आई होप कि आप पढ़े होंगे कि अगर ये पूरा एल है, ये पूरा एल है यहाँ से, ये पूरा एल है और ये आर है और यहाँ से ये वाली स्मॉल आर है, समझ रहे और ये ये जो डिस्टेंस है दिस डिस्टेंस ये वाली जो डिस्टेंस है वो अपना एक्स है, ठीक है ना? ये डिस्टेंस कुछ एक्स है। तो अगर मैं सिमिलरिटी का प्रॉपर्टी लगा दूँगा यहाँ सिमिलरिटी का आई होप कि आप पढ़े होगे तो जो ये वाला जो छोटा वाला स्मॉल आर है, छोटा वाला डिवाइडेड बाई बड़ा वाला, ठीक है? और फिर छोटा वाला डिवाइडेड बाई बड़ा वाला एल ठीक है ना? तो आई होप कि पढ़े हुए तो इसमें स्मॉल आर की वैल्यू आ जाएगी एक्स एक्स और यहाँ से आर अपान एल की बराबर आ जाएगा। This is the small r अब इस स्मॉल आर को अपने ये जो इक्वेशन है दिस इक्वेशन इस इक्वेशन में इसको रख दो, ठीक है? बात समझ में आ रही है प्यारे बच्चों? तो यहाँ से इसको रख दोगे तो स्मॉल एरिया डी ए आ जाएगा टू पाई और स्मॉल आर की वैल्यू यहाँ से आर ओवर एल और यहाँ से एक्स डी एक्स ठीक है? तो अब हमें तो टोटल एरिया चाहिए।
यहाँ से जो टोटल एरिया आ जाएगा, टोटल एरिया, ठीक है, टोटल एरिया, अब area A integration of D A, ठीक है ना, और integration ऑफ डी ए मतलब two pi R over L और एक्स डी एक्स का integration. एक्स की लिमिट देखो कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी थी, ज़ीरो। अब जब यहाँ पर आओगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ एल होगी, ठीक है ना, तो ज़ीरो से एल एक्स की वैल्यू जाएगी, ठीक है ना, तो x is equal to zero, तो x is equal to capital L. Finally यही हमें एरिया ए देगा, एरिया इसको मैं एरिया ए वन बोला था, ठीक है, तो दिस इज द, हाँ, अब इसको कैलकुलेट करोगे तो ये एरिया ए वन है और ये ए वन है, तो अपना यहाँ से आ जाएगा टू पाई यहाँ से आर ओवर एल और यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू और that is equal to zero से एल। तो फाइनली जब इसको तुम यहाँ से सॉल्व करोगे, कैलकुलेट करोगे, तो टू पाई यहाँ से आर एल और यहाँ से टू आ गया और यहाँ से एल स्क्वायर माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, ठीक है, तो ये टू टू इज हम खत्म हो गया और एक एल यहाँ से खत्म हो गया, तो यहाँ से आ जाएगा pi R L that is area A one, ठीक है ना। तो ये अपने पास दिखेगा एरिया ए वन। और लोअर सरफेस, जो लोअर सरफेस है सर्कुलर, जो सर्कुलर सरफेस है उसका एरिया अपना आ जाएगा ए टू, जिसकी वैल्यू होगी पाई आर स्क्वायर। तो total area A is equal to A one plus A two, that is यहाँ से पाई आर एल और प्लस यहाँ से पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ से पाई आर कॉमन आ जाएगा, एल प्लस आर के इक्वल हो जाएगा एरिया ए। ये हमें कैलकुलेट करना था, ठीक है। This is the final solution of this problem. I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा, समझ में आ गया होगा कि कैसे कैलकुलस का यूज करके ये सारी चीज़ हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करो, और अगर तुम्हें कोई मतलब कंटेंट चाहिए तो कमेंट करो और उस पर हम वीडियो बनाएंगे। Thank you.